करीना शुरू कते हैं बर्यम Map से फ्री फाइर का एक ब्रैंड नीव मैप जैसा कि मैंने एपिसोड वन में मैंचन किया था कि Hey스 फ्री फाइर मैक्स वरिजन में ग्राफिक्स क्वालिटी में बहुत इंप्रूव किया गया है पर्यमूदा मैक्स मैड में ये चीज बहुत ही पासे है बर्मुदा मैक्स के मैप की डिटेल्स बहुत ही रियल और कापिलित दीध हैं। इसके इलावा बर्मुदा मैक्स में दो बिल्कुल न्यू लोकेशन्स एड़ हुई हैं। ग्लॉक टावर और फैक्टरी। ये दावा किया गया है कि ये दोनों लोकेशन्स फ्री पायर गेमर्स के लिए बहुत ही बहतरीन जगाएं होंगी पंपीट करने के लिए। इसके बाद हमारे पास है क्राफ लैंड मोड। ये एक बिल्कुल नया गेम मोड है और सिर्फ प्री पायर मैक्स में अविलिबल है। प्लेयर्स के पास इसमें आजादी होगी कि वो अपना खुद का मैप बनाएं। जहां मर्जी हो वहां घर बनाएं। जहां तरख लगाना हो वहां तरख लग जाएगा। क्राफ लैंड एक मुकमल फ्री स्पेस होगा जहां पर आप कुछ भी बना सकते हैं। फाइनली इस न्यूज में मैंशन करूंगा थ्री सिक्सी डिग्री लॉबी पंक्शन। जैसे कि आप देख सकते हैं कि अब आप लॉबी को पूरा थ्री सिक्सी डिग्रीज रेट कर सकते हैं। आप अपने करेक्टर या आइटम को अराम से हर एंगल से देख सकते हैं। मुझे लगता है कि फ्री फायर मैक्स में ये काभी अच्छा फ्यूचर है। अब लॉबी कोई पूरिंग जगा नहीं रही क्योंकि अब आप इसको अराम से मूव कर सकते हैं। और अपने करेक्टर और आइटम को मजीद क्लेरी देख सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, फ्री फायर मैक्स ने एक दपाँ फिर से हमें बहुत सी दिल्चर्फ चेंजिस और अफ्ग्रेट्स के साथ सर्प्राइस कर दिया है। फ्री फायर मैक्स के बारे में कहने के लिए बहुत कुछ है लेकिन डिमिटेट टाइम है तो आज के लिए इसको हम यहीं तक रखते हैं। उमीद करेंगे कि आप दोगों का फ्री फायर मैक्स के साथ अच्छा एक्सपेरियेस रहे। गुड़ बाई। मिलते हैं आप दोगों से अगले एपिसोड में अलाम करें।